ओम शांती बच्चों, स्वागत है आपका हिंदी की पाठशाला में बच्चों, हिंदी व्याकरण में हम पढ़ रहे हैं गिंती तो बच्चों, पिछली कक्षा में हमने एक से तीस तक की गिंती पढ़ी और लिखी थी अब आज की कक्षा में हम तीस से साथ तक की गिंतीयों को पढ़ेंगे और लिखेंगे और आप मेरे साथ इन गिंती को दोराएंगे ठीक है बच्चों, अब बच्चों ये है एकत्तीस एकत्तीस यानी थर्टी वान अब आप बोलिए एकत्तीस अब ये है बद्तीस बद्तीस यानी थर्टी टू आप बोलिए बद्तीस अब ये है तैंतीस यानी थर्टी थ्री आप बोलिए थर्टीस अब ये है चोंतिस चोंतिस यानी थर्टी फोर आप बोलिए चोंतिस अब ये है पैंतिस यानी थर्टी फाइव आप बोलिए पैंतिस बच्चों पैंतिस को ऐसे भी लिखा जाता है अब ये है छट्तिस यानी थर्टी सिक्स आप बोलिए चतिस अब ये है 37 37 यानी 37 आप बोलिए 37 अब ये है 38 38 यानी 38 आप बोलिए 38 बच्चों 38 को हम ऐसे भी लिखते हैं अब ये है 49 49 यानी 39 आप बोलिए 49 बच्चों इसे ऐसे भी लिखा जाता है अब ये है 40 40 यानी 40 आप बोलिए 40 अब ये है 41 41 यानी 41 आप बोलिए 41 अब ये है 42 42 यानी 42 आप बोलिए 42 अब ये है 43 43 यानी 43 आप बोलिए 43 अब ये है 44 44 यानी 44 आप बोलिए 44 अब ये है 45 45 यानी 45 आप बोलिए 45 बच्चों 45 ऐसे भी लिखा जाता है बच्चों ये है 46 46 यानी 46 आप बोलिए 46 अब ये है 47 47 यानी 47 आप बोलिए 47 अब ये है 48 48 यानी 48 आप बोलिए 48 बच्चों इसे ऐसे भी लिखा जाता है अब ये है 59 59 यानी 49 आप बोलिए 50 बच्चों 59 को ऐसे भी लिखा जाता है अब ये है 50 50 यानी 50 आप बोलिए 50 अब ये है 51 51 यानी 51 आप बोलिए 51 अब ये है 52 52 यानी 52 आप बोलिए 52 अब ये है 53 53 यानी 53 आप बोलिए 53 अब ये है 54 54 यानी 54 आप बोलिए 54 बच्चों ये है 55 आप बोलिए 55 आप बोलिए 55 बच्चों ये है 56 56 यानी 56 आप बोलिए 56 बच्चों ये है 57 57 यानी 57 आप बोलिए 57 बच्चों ये है 58 58 यानी 58 आप बोलिए 58 बच्चों ये है 59 59 यानी 59 आप बोलिए 69 बच्चों ये है 60 60 यानी 60 आप बोलिए 60 तो बच्चों ये है 31 से लेके 60 तक की गिंती जो हमने अभी पढ़ी 61 से लेके 100 तक की गिंतिया हम अपनी अगली कक्षाओं में पढ़ेंगे धन्यवाद, ओम शान्ति